नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। मैं करुणा आज ये वीडियो लेकर आई हूँ CLASS12 के PAINTING सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए। और बेटा इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आपका चैप्टर नंबर 13 और कुछ की बुक में ये चैप्टर नंबर 12 है, जिन्होंने कुछ पुरानी बुक खरीदी हुई है, एक दो साल पहले प्रिंट हुई। तो इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्रों को, और उसके अंदर हम पढ़ेंगे आज चित्र यानी छापा चित्र devi, और उसके आर्टिस्ट हैं jyoti_bhatt. तो शुरू करते हैं। तो बेटा ये जो आप देख रहे हैं ये है चित्र devi, ठीक है बेटा। और इस चित्र को हमने देवता क्यों नहीं कहा? क्योंकि इस चित्र के माथे पर लाल बिंदी है, इससे हमें प्रतीत होता है कि ये किसी महिला या फिर devi का चित्र है, ठीक है। इसके अंदर कुछ आपको ऐसे कुंडली बनी हुई दिख रही है, बड़ी आंत, छोटी आंत, कुंडलिनी शक्ति। और कहीं कहीं इस चित्र में अगर आप देखोगे तो आपको देखो यहाँ पर साइड में जो लिखा हुआ है तांत्रिक, है ना, एक श्री का चिन्ह है, है ना। इसके अलावा भट्ट लिखा हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पर कुंडलिनी लिखा हुआ है, है ना। इसके अलावा devi लिखा हुआ हमको नजर आ रहा है, और, और ऊपर पता नहीं क्या ही लिखा हुआ है वो जो हम समझ नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तो इस चित्र को अगर आप क्या देखोगे कि मतलब किसी तंत्र मंत्र पर आधारित इस चित्र को बनाया है। और इसके चित्रकार कौन है? jyoti_bhatt, ठीक है। तो jyoti_bhatt ने इस चित्र को किस आधार पे बनाया है? तो jyoti_bhatt एक तांत्रिक कला पर आधारित चित्रकार हैं। देखो तांत्रिक और तांत्रिक कलाकार, इन दोनों में बड़ा अंतर होता है। तांत्रिक तो वो हैं भाई जो अपना भट्ट स्वाहा करते हैं, है ना, जादू टोना टोटका करते हैं, वो तो हो गए तांत्रिक। और जो उन भट्ट स्वाहा करने वालों पे या फिर तंत्र मंत्र करने वालों पे चित्र बनाते हैं वो कहलाते हैं तांत्रिक चित्रकार। तो ये तंत्र मंत्र करते नहीं थे, ये तंत्र मंत्र पर आधारित चित्र बनाते थे, ठीक है। तो यहाँ पर जो इन्होंने बनाया है वो लगभग बनाया है स्त्री के पेट के आसपास का चित्र, नाभि के आसपास का चित्र, ठीक है, जहाँ पर बड़ी आंत छोटी आंत लगभग होती हैं, वो वाला चित्र एक तरह से कुंडलिनी शक्ति यहाँ पर बनाने का प्रयास चित्रकार ने किया है। और क्या कहा जाता है कि जो महिला है उसके शरीर की जो शक्ति होती है वो पेट में नाभि के पास होती है, और जो पुरुष के शरीर की शक्ति होती है वो उसके हृदय के पास होती है, ठीक है। तो इसी चीज़ से प्रेरित होकर चित्रकार ने ये चित्र बनाया है। आ, मैं बार-बार चित्र बोल जा रही हूँ तो आप कंफ्यूज ना हैं, ये छापा चित्र है, ये कंफ्यूज नहीं होना है आपको चित्र और छापा चित्र में। तो चित्र का नाम है devi
और इसके चित्रकार हैं jyoti_bhatt, जिनका पूरा नाम है ज्योति मानशंकर भट्ट। इन्होंने इस चित्र के लिए जो मीडियम यूज़ किया है वो है पीतल की प्लेट, और इस चित्र को इन्होंने बनाया है 1965 से 1970 ईस्वी में।
इसके अलावा ये वाला जो चित्र है आपका वो समकालीन आधुनिक काल का चित्र है। एचिंग तकनीक में ये बना है और आज की डेट में ये वाला चित्र राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। इस चित्र के बारे में यहाँ पर अगर हम देखें तो 1965-70 ईस्वी की कला अवधि में धातु निक्षारण विधि यानी कि एचिंग के द्वारा पीतल की सख्त सतह पर काले रंग की रेखाओं के माध्यम से इस चित्र को उत्कीर्ण किया गया है। इस चित्र में ज्योति मानशंकर भट्ट ने कुंडली जागृत करने की अलौकिक आनंद प्राप्त करने की ओर उस मानवीय प्रक्रिया को दर्शाया है जिसका वर्णन हिंदू धर्मशास्त्रों में व तांत्रिक विद्या में बहुत मात्रा में किया जाता है। मानव शरीर में विद्यमान तंत्रिका तंत्र जो मेरुदंड के विभिन्न भागों में विद्यमान ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों की व्याख्या करता है। इस चित्र में नाभि के पास स्त्रीयोचित शक्तियाँ यानी कि महिलाओं की शक्तियाँ तथा हृदय के पास पुरुषोचित शक्तियों का वास होता है, ये बताया गया है। मनुष्य अपने जप तप व योग क्रियाओं से इन कुंडलिनी शक्ति रूपी शक्तियों को जागृत करके तंत्रिका तंत्र के सहारे मस्तिष्क की ओर अग्रसर रखने का प्रयास करता है। कुंडलिनी के जागृत होने पर दुर्गा स्वरूप महाशक्ति के दर्शन होते हैं। यह शक्ति स्त्री की हो या पुरुष की, दोनों में ही बिना किसी भेदभाव के दिव्य ऊर्जा का संचार करती है। देवी के सिर के पास दोनों ओर लबमानों पर बनी आकृति उस विधान की व्याख्या करते हुए यहाँ पर दिखाई गई है।
बेटा अब थोड़ा सा हम जान लेते हैं ज्योति मानशंकर भट्ट के बारे में। तो ज्योति मानशंकर भट्ट का जन्म भावनगर गुजरात में 1934 में हुआ था और इन्होंने सयाजीराव विश्वविद्यालय बड़ौदा से फाइन आर्ट में डिप्लोमा किया और परास्नातक की डिग्री लेने के बाद इन्होंने सफल छापा चित्रकार और प्रसिद्ध फोटोग्राफर के रूप में ख्याति अर्जित की। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता दूँ परास्नातक क्या होता है। परास्नातक होता है स्नातक के बाद यानी कि बीए के बाद की, बैचलर ऑफ आर्ट के बाद की पढ़ाई जो कि मास्टर्स में होती है।
जिसको अगर हम आर्ट फील्ड में करते हैं तो मास्टर ऑफ आर्ट, कॉमर्स में करते हैं तो master of commerce and science में करते हैं तो मास्टर ऑफ साइंस कहलाता है।
इसके अलावा jyoti_bhatt जो थे वो पिकासो से और बेन निकोलस जो कि आर्टिस्ट थे पश्चिमी सभ्यता में, उनसे प्रभावित थे। इंटेगिलियो विधि से आकर्षक रचनाओं के मुद्रण में विशेषज्ञता ने इनको न केवल ख्याति दिलाई बल्कि बहुत से पुरस्कार भी इनको मिले।
राष्ट्रीय पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया गया। और इनका जो एचिंग वर्क यानी छापा चित्र एचिंग के माध्यम से जो सर्वश्रेष्ठ निकल के आया वो यही वाला चित्र है devi, जिसको आप लोग पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों, आज आपने पढ़ा devi छापा चित्र के बारे में और उनके चित्रकार jyoti_bhatt के बारे में। आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ आया होगा। तो बेटा मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।